धार जिले के कुख्शी तहसील में डेहरी में आये दिन चोरों का अतंग बना हुआ है गंधवानी रोड पर कपास की दुकान से चोरों ने मंगलवार की रात लगभग चार बजे के आसपास कपास की दुकान का ताला तोड़कर 40,000 रुपए चुड़ा कर ले गए वही दुकान में लगे CCTV में चोरी की पूरी घटना कैद हो गई वही पुलिस में शिकायत के बाद चोर पुलिस से कब तक दूर रहते हैं यह देखना होगा फिलहार चोरों के होसले इतने बुलंद है कि 20 दिन पहले चौकी के सामने एक चोरी की घटना को अंजाम दिया गया था इससे साव जाहिर होता है कि चोरों में पुलिस कोई खौफ नहीं है पूरी घटना करम क्या है का नाइट में एक बच के बीस बाइस मेंट पर जो लागे हुए उसके आदार पर हमने देखा तो आगे का केमरा तोड़ा और उसके बाद छोटे गेट का ताला तोड़के अंदर से कपास लेके रहीं कितना कि रहीं कर अकाई कंदर ​​ से दस बार चोड़ी हो चुकी है कि इस बार अभी मैंने नाम-ज़ज जन पर मैं अब तक यह प्रतिवराज तो मर है उनसे बात है इसलिए पुलिस प्रसाथन भी सकती जड़ान नहीं बरत रहा है इसलिए міडिया के माध्यम से में यह चाहता हूं कि हमने लिखित में सुचना दी है ये गटना रात के डेड़ से दो बजे की बात है चिए अग्याद आरूपी है जिसमें दो काले कलर के हुट्डी वाले जेकेट बेहन रखे हैं और तीन लड़कों ने पीले कलर की जर्की बेहन रखी है तो ये कफास बरके ले जा रहे हैं और आज मेरे पुलीस फोर्स ने एक संदीद को उठाया है जिससे पुस्ता चल रही है और प्रयास गर्रम इसमें प्रेस हो और रात्री घस्त पे अपने रवान को बोल्ड़ से प्रात्री घस्त में अपने हेड़ साब थे और सेनिक थे अब तो इसमें अपने पास अभी कोई लिखित में अपर प्रयास करने पर इसमें अपने बाकी वाली घठना दी उसके चोड़ अभी तरफ पकड़ में आये सो उसमें सीचीड़ फुटेज के अधार वेपन शिनात कर रहे हैं और हो सकता उसमें ट्रेस हो जाए समय लग सकत हार गंधवानी से जावेद पडेल की रिपोर्ट